उत्तर पर्देश के मुरादा बात के कोत वाली थाना शेतर के चोराहा गली में उस समय हडकंप मच गया जब दो अज्यात लोगों ने गली में फायरिंग करना शुरू कर दिया जब लोगों ने फाइरिंग की आवास सुनी तो आवास सुनकर लोग अपने अपने घरों से बाहर आए लोगों के बाहर आने पर फाइरिंग करने वाले दोनों अग्यात युवक फरार हो गए पूरी घटना वहां लगे सिस टीवी में रिकोर्ड हो गई पेडित ने बताया कि हम लोग अपने घर में थे तब हमने घर में फाइरिंग की आवास सुनी तो हम लोग अपने अपने घरों से नीचे आ गई तब तक वह अग्यात लोग तीन फाइर कर चुके थे अग्यात हमलावरों ने एक फाइर उनके घर की छत पर भी करा है हमला करने वाले दो लोग बताए जा रही है पूलिस घटना स्तल पर आ गई वो फाइरिंग करने वाले आरोप्य की तलाश कर रही है बता दे कि एक यूवक सिसी टीवी कैमरे में कैट भी हो गया है पूलिस सिसी टीवी के आधार पर कारेवाही कर रही है गटना स्तल पर पहुंची चोगी इंचार्ज ने बताय कि फायरिंग की सुचना मिली है सुचना के अधार पर साक्षे जुटा कर कारेवाही की जा रही है मुरादाबाद से सवादाता बाजी देली की रिपॉर्ट कि बता है किस को रभा है कदेर बाद पुलिस को कोग मिलें यहां पर और दो को कि मिलें कि क्या लगर आप वलुटने कहताब से आया थे किस तरीके से शैलेव नहीं है दरोगा जी इसकी तफसीश कर रहा है वो उपर कैमेरे में देखने गाए एक बाइट सीटीवी कैमेरे लगे लगे लकी राजा लकी क्या हुआ आपकी गली मामी अभी आवाजे आई हम लोग तो ने खाना खागे लेटने जा रहे थे उसके वार आवाज आई ममी बूली देख किसी ने देखा ही नहीं Moo risenen निकले तो महले के लोग सबस्क्राइब कोई कऊई नहीं कोई नहीं हट याथ आथ और फेटा बोधर ही रहता ओर यानो किसी ने वह चल लगे हैं कैमेरे देख नहीं किसी ने रहे है को शनिट बता किया पता लगा था कुछ सूचना भी ली दिया आपको क्या था ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हन्यवाद